शिक्षा नगरी कोटा में दो मुसलमान शिक्षक निलंबित। कथित love jihad और धर्मांतरण करवाने के आरोप में लिया गया फैसला। कोटा यानी राजस्थान की शिक्षा नगरी। यहाँ सांगोद में एक सरकारी स्कूल के शिक्षकों पर स्कूल में love jihad धर्मांतरण करवाने के आरोप लगाए गए हैं। इतना ही नहीं, शिक्षा मंत्री मदन दिलावर से शिकायत के बाद दो मुस्लिम शिक्षकों को निलंबित भी किया गया है। love jihad और धर्मांतरण की बात पर हिंदू संगठनों ने ऐतराज जताते हुए बीते दिनों सांगोद एसडीएम कार्यालय पर प्रदर्शन किया और रैली निकाली। संगठनों की ओर से सांगोद में राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय खजूरी ओदपुर स्कूल में प्रतिबंधित संगठनों से शिक्षकों के जुड़े होने के आरोप लगाए हैं। हिंदू संगठनों ने 21 फरवरी को शिक्षा मंत्री मदन दिलावर के नाम ज्ञापन सौंपकर सख्त कार्रवाई करने की मांग करते हुए शिकायत दर्ज की। इस शिकायत के आधार पर दो शिक्षक फिरोज खान और मिर्जा को शिक्षा विभाग ने 22 फरवरी को आदेश जारी कर निलंबित कर दिया है। इस कार्रवाई पर शिक्षा मंत्री ने एक बयान में कहा कि ऐसा मेरे ध्यान में आया है कि सांगोद के सीनियर सेकेंडरी स्कूल में धर्मांतरण और love jihad का षड्यंत्र चल रहा है। जबरन हिंदू लड़कियों को नमाज पढ़ाई जा रही है। मैंने तीन शिक्षकों पर कठोर कार्रवाई का मन बनाया है। इसी संदर्भ में फिरोज खान और मिर्जा मोजाहिद को निलंबित कर दिया है। एक शिक्षक शबाना है, उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। मैं विस्तृत जांच कराकर इनके खिलाफ कठोर कार्रवाई करूंगा और बर्खास्त करने जैसी स्थिति बनी तो बर्खास्त ही करूंगा। जिला शिक्षा अधिकारी कोटा माध्यमिक मुख्यालय के अधिकारी ने बताया कि उच्चाधिकारियों से मिले आदेश पर शिक्षक लेवल वन फिरोज खान और शारीरिक शिक्षक मिर्जा मुजाहिद को निलंबित किया गया है। इस कार्रवाई पर प्रभावित शिक्षकों का पक्ष आना अभी बाकी है।